बेखती हैं दोस्तों जय मातारा नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग भगवान से मनाते हैं आप लोग अच्छे होंगे और श्वस्त होंगे तो दोस्तों क्रिश्णा रिंग की ब्लॉग में आज आप लोगों का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है और अभी के तीन टीन बज रहा है दोस्तों और आज थोड़ा सा ब्लॉगिंग लेट से स्टैस कीया है और समान सारा बन चुका है और आज हम कहीं पर जा रहें दोस्तों तो सबसे पहले सभी भाईयों को सभी दोस्तों को क्रिश्णा रिंग की ब्लॉग के तरफ से प्यार बड़ा नमस्कार और अभी हम जाने वाले हैं दोस्तों ताराफिट का नाम आप जरूर सुने होंगे जो पस्चिम बंगाल में ताराफिट का और आज हम भी जा रहें दोस्तों बहुत खुस हैं चुकि माता जी बुलाई हैं और हमको बहुत दिन से जाने का मन था लेकिन ऐसा मोका नहीं लग रहा था लेकिन आज हमको मोका लगा है तो जा रहे हैं चलिए आप लोगों को भी दिखाएंगे पूरा तार अधर केम अधर Chief तो घाड़ी आचुका है दोस्तों अफ लोग देख सकता है और दोस्तों लोग सब हमारे बैठे हुए हैं और आज बहुत दिन के बाद हम लोगों का नसीब हुआ है तारा पिट जाने का तो आप लोग वेडियो में बने रही है आप लोगों को पूरा ता और अभी दो दोस्त और बाकी है तो चलिए आप लोगों को भी तारा फीट घुमाएंगे और माता जी का दर्शन करवाएंगे और जितना हो सेके जरूर दिखाएंगे दोस्तों राजा साहब भी हम लोगों के साथ में आ चुके हैं पंकज कुमार और आब पारन दोस्तों निकलने मालें एक दोस्त और हैं धरन्जे जी उनको साथ में लेना है हो यह दो जोस्तों और हम लोग धरने को भी ले चुके हैं साथ में और आप लोग मतस्ते बैसे डिङला तो दोस्तों अल्रेड़ी हम लोग निकल चुके हैं और हम लोगों के घर से लगभाग 180 किलो मीटर पढ़ता है दोस्तों एक तरफ और लगभाग 18.36, 360 किलो मीटर पढ़ जाएगा हम लोगों को आना और जाना लगभाग आझे हैं और आप लोगों को जरूर दिखाएंगे और जहां तक सकेंगे दोस्तोंstairs आप लोगों और हो वीडियो में आप लोग बने रहे हैं और अभी हम लोग यहां पर आप देख सकते हैं राम लखन होटल है यही पर हम लोग रुखे हैं थोड़ा सा चीप सुप्स लेने के लिए और अभी यहां 10 मिनट हम लोग रुखेंगे उसके बाद फिर निकलेंगे अब लेख सकते हैं रास्ता में खाने वारें के लिए और हम लोग यहां पर दोस्तों थोड़ा सामने में जो अब बहुत अच्छा है और अभी हम लोग रुखे हुए थोड़ा सा गारी खड़ी अभी है चलता है भी चाई के दुखान पर हो तो दोस्तों थोड़ा सा ठंडा ले रहे हैं तुर्पूरय ले रहे हैं और यहीं पर रुखे हुए अभी दस मिनट लिए हाल्ट किया है जब बढ़ जिए वाल दोस्तों उल्रेड़ीें लोग दिमंका पहुंच चुके हैं और दिमंका के तावर है जटावर चोक दीख सकते हैं और हम लोग यहां पर थोड़ा सा थोड़ा दर के looks टें करेंगे थोड़ाव सा लास्ताका भूख लग लग लोग और नश्ता जो यहां पर देता है दोस्तों चलिए दिखाते आप लोगों को यहां का नास्ता क्या लाजबाब देता है तो अल्रेडी हम लोग दुमका पहुट चुके हैं और थोड़ा साम लोग इस्टेक की हैं नास्ता करने के लिए और यह जो दुकान है बहुत ज्यादा लोग आते हैं अपने के लिए आप लोग देख सकते हैं मुड़ी है चौप है साथ में भूगनी भी है और एक पापर भी आप लोग देख सकते हैं मुड़ी गुगनी और पापर भी है और सभी दोस्ते लों यहां पर आस्ता कर रहें तो दोस्ता अभी राथ का लगवाद 9 वजने वाला है और हम लोग ओल्रेडी जैमातारा पहुत चुके हैं जैमातारा और अभी हम लोग यहां पे डाड़ी कि और अभी हम लोग सबसे पहले एक रूम का वेवस्था करेंगे और रूम का वेवस्था करने के बाद हम लोग जाएंगे रूम के और सबसे पहले तो फ्रेश होएंगे दोस्तों अभी अभी पहुंद के हैं मातारा का जो जगा है यहां पे तारा पीठ अब्लोग अल्रेडी पहुत चुक हैं दोस्तों और गारी में बहुत चबर जास्त मौसम भी कर दिया था लगवक चार बजे के बाद मौसम भी एक्दम सुहना बन गया था थोड़ा सा ठका ठका तो लाका जो यह दोस्तों तेन्सौट सहर रात का नजारह को बहुत ही जबर जसी वर्जक्ट है और यह 11 tengשה aja रने के लिए रात में हबम हम लोग जा रहे हैं रोम लेने के लिए जहां पर हम लोग रात में को झूक DAY और रात का एसका है दोस्तों यहां का प्राजो पहले यहां पर चाय प्येंगे चुकि चाय बहुत देर से नहीं प्येंगे यह दोस्तों यहां का चाय आप देख सकते हैं बहुत जबर्जास्त चाय है अब दोस्तों आप दोस्तों चाय पीने में आप देख सकते हैं अब अब दोस्तों चाय का शुष्की लेते हुए अब दोस्तों आप फड़ा सा ले रहें गुप चुप का अनन्द ले रहें दोस्तों चार चार भी पोटल मां देख में इस अब दोस्तों और दोस्तों अब दोस्तों देखते हैं होटल गितांजली में आए हैं हम लोग और सब से पहले यहां देखते हैं अब यहां पर रूम मिलता है या नहीं मिलता है तो चलते हैं पहले हमारे में तो जो है कलाया जी थाले थाट चुके हैं दोस्तों ती गाड़ी में आते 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 तो आप अल्रड़ी अवलोग रूम पे पहुच चुके हैं अब यह है व्लोग का दो में पर देख सकते हैं वुचि पहँचांट रावत में पर दो बारश है और यह है बस्तों यहां का बालकनी कि आपको देख सकते हैं तो दोस्तों अभी रात का लगभाग साढ़े 11 बजने वाला है और अभी खाना लेकर के आचुके हैं रोटी आप देख सकते हैं रोटी लेके आए हैं और सलाद लेके आए हैं और पानी लेके आए हैं और सब्जी दोस्तों लेकर के आ रहा है दोस्तों